तो आपसे कुछी देर बाद राहूल गांदी की भारत जोडो न्यायात्रा का समापन होगा और जहां पर ये कारेक्रम होगा उसकी शुरुवात होगी वहाँ से मेरी सयोगी श्रिया लगातार मेरे साथ बनी हुई हैं श्रिया आज जिस तरीके से इंडिया गटबंधन का शक्ती प्रदर्शन देखने को मिलेगा लेकिन हर किसी की निगाहिस बात पटिकी हुई हैं क्या कि वो कौन-कौन से बड़े नेता होंगे जो राहूल गांदी के साथ मन्च साज़ा करेंगे देखे इस वक्त हम शिवाजी पार्क में जो है वो मौझूद है और यहाँ पर अभी कुछ देर बाद जो है वो यहाँ पर इंडिया अलाइंस के तमाम बड़े नेता जो है वो पहुचेंगे लेकिन अगर हम बड़े नेताओं की बात करें तो तेजस्वी यादो अभी तक एरपोर्ट पर बहुत चुके है वही राहूल गांदी इस वक्त बैंडरा के ताज लैंडेंड होटल में है जिस पर अभी कुछ ही देर बाद आने की छे बज़े के करीब जो है वो राहूल गांदी जो है वो यहाँ पर मंच पर उपस्तित रहेंगे लेकिन इस व अभी तक एक अखिलेश यादव भी शामिल होंगे क्योंकि पहले अखिलेश यादव इस बात की नाराज़की जता रहे थे कि मुझे बड़े कारेक्रम में बुलाया नहीं जाता है तो अभी भी मापको बता दे कि अखिलेश यादव इस शक्ति प्रदर्शन में शामिल नहीं होने वाले हैं तिजस्वी यादव, MK Staling जैसे देता जो है इस पूरे शक्ति प्रदर्शन में शामिल होंगे और शक्ति प्रदर्शन अब से कुछ इनेर बात जो है वो शुरू ह और भी अगर आपीछह देखें तो रहुल गांदी का एक बड़ासा बैनर आपको नजलारा वोगाइगा प्यंक गांधी का बड़ा一व पोस्टर नजलार वोगा सु prossn गांधी का बड़ा सा पोस्टर जो है वो नज़र आ रहा हूँ तो तैयारी यहां पर सबसे जादा हो चुकी है कि किस प्रकार से शक्ति प्रदार्शित जो है वो इंडिया आलाइज जो है वो यहां पर दिफाती नज़र आएगी वही सब के स्पीच में भी सब की निखाये हो कि आखिर आज कौन-कौन से नेता पहुचे जैसे कि आप कहरें कि तेजस्री आदव एंके स्टालिन पहुचेंगे लेकिन एक बार फिर से अखिलेश आदव यहां से नदारत बहुत बर शुक्र शुक्र आपका तमाम जानकरे के लिए करणста कहुचे और शुक्त है।